किसान भाइयों को नमस्कार, मैं हूं नीलेश और आप देख रहे हैं the advance kisan channel. किसान भाइयों, आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बम्पर पैदावार देने वाली गिलकी के बारे में बताऊंगा। इसे अलग अलग क्षेत्र में अलग अलग नाम से जाना जाता है। इसे कहीं गिलकी तो कहीं नेनुआ या फिर ररुआ के नाम से जाना जाता है। किसान भाइयों, आज मैं आपको गिलकी की टॉप थ्री वैरायटी के बारे में बताऊंगा, जो कि गर्मी व बरसात के लिए सर्वश्रेष्ठ होती है। साथ ही साथ रोगों के प्रति सहनशील व अत्यधिक उत्पादन देने में सक्षम होती है। टॉप थ्री वैरायटी में पहली वैरायटी की बात करें तो वी एन आर कंपनी की आलोक वैरायटी है, जिसकी बुआई पूरे पूरे साल भर की जा सकती है। किसान भाइयों, बात करें इसकी पहली फल की तोड़ाई की तो बोने की 45 से 50 दिन में कर ली जाती है। वह बात करें बीज दर की तो 700 से लेकर 900 ग्राम प्रति एकड़ करते हैं। इसके फल के रंग गहरे हरे व फल की तोड़ लंबाई जो होती है वह 25 से लेकर 30 सेंटीमीटर होती है। वह बात करें फल के वजन जो कि 120 से लेके 150 ग्राम तक होता है। इसी कारण अन्य वैरायटी की अपेक्षा अप मार्केट में इसका एक अच्छा मूल्य प्राप्त होता है, जिससे यह अभी तक किसान की पहली पसंद बनी हुई है। अब बात करें दूसरे नंबर की वैरायटी जो कि कलश कंपनी की के एस पी ग्यारह पच्चीस, जिसे हम अदिति के नाम से भी जानते हैं। इसके फल के रंग गहरे हरे होते हैं, वह फल की साइज़ अत्यधिक लंबी होती है। यह बोने के 50 से 55 दिन में पहली फ्रूट की हार्वेस्टिंग की कर ली जाती है। बात करें फल के वजन जो कि 130 लेके 180 ग्राम तक होता है। अब बात करें टॉप थ्री वैरायटी जो कि क्लाउज कंपनी की वाइट सीड्स के नाम से भी आती है। यह भी बहुत ही अच्छी पैदावार देने वाली वैरायटी है। इसके फल के रंग हल्के रंग के होते हैं। वह बात करें इसके वजन जो कि दूसरे के तुलना में सर्वाधिक रूप से वजन होता है, जो कि 160 ग्राम से लेके 240 ग्राम तक होता है। फलों की लंबाई की बात करें तो यह 20 से लेके 30 सेंटीमीटर तक होता है। किसान भाइयों, इस वैरायटी की खास बात यह है कि इसके फल लंबा व मोटा होने के बावजूद अंदर रेशा नहीं बनते हैं। इसकी बीज दर की बात करें तो 400 से लेके 600 ग्राम प्रति एकड़ तक होता है। ये रही हमारी टॉप वैरायटियाँ। मुझे आशा है कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि आपको इसी तरह की नए दिलचस्प वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक, comment व सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।